ऑडियो चार, संत सुकरात, पंडित श्रीराम शर्मा आचार्य। सामाजिक अधिकार की महत्ता। यद्यपि समाज के ही कुछ लोगों ने द्वेषवश सुकरात को प्राणदंड दिलाया, पर वह जीवन के अंतिम क्षण तक समाज के विरुद्ध कोई काम करने को तैयार न हुए। वरन जब उनके मित्र क्रितान ने जेल से छिपकर निकल जाने की व्यवस्था कर दी, तब भी उन्होंने यही कहकर उसे अस्वीकार किया कि ऐसा करना समाज के प्रतिनिधि रूप राज्य अथवा शासन के प्रति अवज्ञा या विद्रोह प्रकट करना होगा। जिस समाज ने हमको जन्म दिया, पाला, पोसा, शिक्षा प्रदान की और संसार में कुछ काम करने योग्य बनाया, उसका किसी भी रूप में विरोध करना अनुचित है। उन्होंने स्वयं ही कल्पित करके इस प्रकार के समाज विरोधी विचारों के संबंध में एक वक्तव्य प्रस्तुत किया, जिसमें समाज की तरफ़ से सुकरात से कहा गया। सुकरात, अगर तुम राजाज्ञा को अमान्य करके जेल खाने से बाहर निकल जाते हो तो इसका अर्थ यह होगा कि तुम उन नियमों तथा प्रतिज्ञाओं को भंग कर रहे हो जो तुमने हमारे साथ की है। उन सब का मनन और पालन तुम सत्तर वर्ष तक कर चुके हो। यदि वे नियम अथवा विधान तुमको अन्याययुक्त प्रतीत होते थे तो इस बीच में तुम एथेंस को छोड़कर चाहे जहाँ चले जा सकते थे, पर तुम इस नगर के शासन विधान में ऐसे अनुरक्त बने रहे कि तुमने कभी बाहर निकलने का विचार भी नहीं किया। अतएव अब यदि तुम इस नगर को छोड़कर इस प्रकार भागते हो तो निश्चय ही अपने को हास्यास्पद बनाओगे। तनिक यह विचार करो, यदि तुम इस प्रकार का विपरीत कार्य करते हो तो इससे अपना अथवा अपने मित्रों का कौन सा हित करोगे? यह तो निश्चित है कि ऐसा होने पर तुम्हारे मित्रों को निर्वासित किया जाएगा या नागरिकता से च्युत किया जाएगा अथवा उनकी संपत्ति जब्त कर ली जाएगी। फिर यदि तुम भागकर किसी समीप के राज्य में जाओगे जाओगे भी जाओगे भी तो वहाँ तुमको एक विदेशी की तरह ही देखा जाएगा और भगोड़ा समझकर घृणा की दृष्टि से देखा जाएगा। अतः सुकरात, हमारी बात ध्यान, हमारी बात पर ध्यान दो। हमने ही तुम्हारा पालन पोषण किया है, इसलिए उचित यह है कि तुम धर्म अथवा कर्तव्य के सम्मुख अपने जीवन अथवा संतान की चिंता न करो। तुम्हें सबसे पहले धर्म की ही चिंता करनी चाहिए, जिससे परलोक के राजा ईश्वर के समक्ष तुमको निर्दोष समझा जा सके। पर यदि तुमने यह कार्य किया जिसकी सम्मति तुमको तुम्हारे मित्र देते हैं, अर्थात तुम जेल से भाग गए तो तुम इस जीवन में और परलोक में भी सुखी नहीं हो सकोगे।
इस समय तो तुम निर्दोष रहकर भी इस लोक से प्रयाण कर रहे हो। तुमने दुख भोगा है, किंतु कोई पाप कृत्य नहीं किया। तुम्हारा मरण भी राज्य द्वारा नहीं, कुछ विद्वेषी मनुष्यों द्वारा संपन्न किया गया है। किंतु यदि तुम पाप के प्रतिकार में पाप, अहित के प्रतिकार में अहित करोगे तो तुम उन कर्तव्यों का घात करने वाले माने जाओगे, जो हमारे प्रति तुमको करणीय है। इस प्रकार सुकरात ने अपनी धर्म बुद्धि से उन सब तर्कों का उत्तर दे दिया, जो उनके मित्र या शत्रु उनके पक्ष या विपक्ष में पेश कर सकते थे। उसने यह सिद्ध कर दिया कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, उसका निर्माण और निर्वाह एकमात्र समाज के आश्रय से ही होता है। इसलिए उसे किसी दशा में ऐसी, ऐसा कोई कार्य नहीं करना चाहिए जो समाज के विपरीत अथवा उसके लिए हानिकारक हो। सुकरात ने देखा कि आज भी एथेंस के बहुसंख्यक व्यक्ति उसे सम्मान की दृष्टि से देखते हैं, उसे एक सच्चा और परमार्थी व्यक्ति मानते हैं। सैकड़ों मनुष्य उसके भक्त और अनुयायी है। ऐसी दशा में यदि कुछ मनुष्यों ने व्यक्तिगत या स्वभावगत मतभेद के आधार पर उसका अहित किया तो भी उसे ऐसा काम कदापि नहीं करना चाहिए जिससे समाज में विशृंखलता उत्पन्न हो अथवा उसकी सत्ता के विरुद्ध अवहेलना का भाव लोगों में बढ़े। वर्तमान समय में यदि विचारपूर्वक देखा जाए तो मनुष्य समाज के ऊपर पहले से कहीं अधिक आश्रित हो गया है। सब प्रकार के साधनों तथा वैज्ञानिक जानकारी के बढ़ जाने से शिक्षा, चिकित्सा, सुरक्षा, परिवहन आदि अनेक जीवनोपयोगी विषयों में ऐसी सामूहिक सुविधाएँ उत्पन्न कर दी गई है जो प्राचीन काल में लोगों को प्राप्त नहीं थी। पर खेद का विषय है कि इस समय लोग और खासकर हमारे देश के निवासी अपने सामाजिक उत्तरदायित्व के संबंध में बहुत ही लापरवाह दिखाई पड़ रहे हैं। वे समाज या उसके प्रतिनिधि स्वरूप राज्य द्वारा मिलने वाले लाभों को तो ईमानदारी या बेईमानी से जैसे भी हो अधिक से अधिक लेना चाहते हैं, पर उसके प्रति क्या कर्तव्य है, इसका ध्यान वे कभी नहीं रखते। इतना ही नहीं, बहुसंख्यक व्यक्ति तो कानून द्वारा लगाए गए उत्तरदायित्वों से भी बचने की चेष्टा करते रहते हैं। यही सबसे बड़ी शोचनीय बात है, जिसके फल से आज समाज में अनेकानेक दोष उत्पन्न हो गए हैं, जिनके कारण सज्जन लोगों को कष्ट सहन करना पड़ता है और दुष्टजन उच्छृंखल जीवन व्यतीत करते हैं। इस संबंध में सुकरात का उपर्युक्त अभिमत हमारे लिए बहुत ही शिक्षाजनक और प्रेरणाप्रद है। उसने अपने प्राण देकर भी यह दिखला दिया कि मनुष्य अंततः समाज की ही संतान है और उसे कोई ऐसा काम नहीं करना चाहिए जो उसके लिए अहितकर हो। आत्मा का अस्तित्व और कर्म सिद्धांत।
सुकरात के वक्तव्य में एक बड़ी महत्वपूर्ण बात यह है कि जहाँ ईसाई और मुसलमान धर्मों में मनुष्य का पुनर्जन्म नहीं माना है और पशुओं में आत्मा का अस्तित्व स्वीकार ही नहीं किया है, वहाँ सुकरात ने भारतीय मान्यता से बिल्कुल मिलता जुलता हुआ आत्मा के पुनर्जन्म का सिद्धांत स्वीकार किया है। उसने यह भी कहा है कि मनुष्य अपने कर्मानुसार विविध योनियों में जाता है। कर्मफल का सिद्धांत कितना सत्य है, इस पर यहाँ विशेष विवेचन करने का स्थान नहीं है। तो भी इसमें तनिक भी संदेह नहीं कि जो लोग इसको ठीक तरह से समझ लेते हैं और तदनुसार तदनुसार आचरण करते हैं, वे पाप कर्मों से बचकर अवश्य ही सदगति को प्राप्त होते हैं। यद्यपि ईसाई धर्म और मुसलमान धर्म सुकरात के बाद आरंभ हुए और उस समय यूनान और रोम आदि प्रसिद्ध देशों में बहुदेववाद के आधार पर जो धर्म प्रचलित था, वह इनसे सर्वथा भिन्न था। पर वे लोग भी आत्मा और पुनर्जन्म के सिद्धांत को इतने स्पष्ट रूप से स्वीकार करते थे, इसका कोई प्रमाण नहीं। उस समय बहुसंख्यक व्यक्ति यह भी कहते थे कि मृत्यु के पश्चात जिस प्रकार देह छिन्न भिन्न हो जाती है, उसी प्रकार आत्मा भी क्षय हो, क्षय को प्राप्त होकर समाप्त हो जाती है। पर सुकरात ने जेल खाने में बंद रहते समय भी अपने अनुयायियों को पुनर्जन्म का सिद्धांत जैसे निर्भ्रांत रूप से समझाया। उससे विदित होता है कि वह अवश्य ही भारत के ऋषि मुनियों की मान्यता से परिचित था। सुकरात ने कहा, मित्रों, संसार में दो प्रकार के पदार्थ हैं, व्यक्त और अव्यक्त, स्थूल और सूक्ष्म। हमारा शरीर व्यक्त पदार्थों की श्रेणी में माना जाता है और आत्मा को अव्यक्त अथवा सूक्ष्म कहा जाता है। इसमें भी संदेह नहीं कि वह अव्यक्त आत्मा शरीर में आकर व्यक्त होता है और ज्ञानेंद्रियों द्वारा सांसारिक अनुभव प्राप्त करता है। अब जो लोग यहाँ आकर विकारों में फंस जाते हैं, उनकी आत्मा तरह तरह की भ्रांतियों का शिकार बन जाती है, पर जो लोग आत्मनिष्ठ होकर चिंतन करते हैं, वे दूसरे ही लोक में विचरण करते हैं। वह क्षेत्र अमृतत्व और अनंतता का है। आत्मा अंत में अव्यय के साथ समागम करके स्वयं अव्यय हो जाता है। आत्मा की इसी अवस्था को प्रज्ञा, गीता के शब्दों में स्थित प्रज्ञ कहते हैं। आत्मा अदृश्य है और परलोक भी उसी के समान अदृश्य है। वह उसी के समान पवित्र और भव्य भी है। जब आत्मा परलोक में पहुंचकर उस शुभ और संबुद्ध देवता की ओर गम्यमान होगी, जिसके पास यदि भगवान ने चाहा तो मेरी आत्मा शीघ्र जाएगी। तो यह कैसे संभव है कि साधारण मनुष्यों के कथनानुसार वह शीघ्र ही विनष्ट हो जाए? ऐसा कभी नहीं हो सकता। यह बात सत्य के विपरीत है। जो आत्मा मृत्यु के समय शुद्ध है और जो अपने साथ देह का कोई मल नहीं ले जाती, जिसने संसार में रहते हुए भी देह को अपना नहीं समझा, अर्थात जो तत्वज्ञान की निष्ठावान शिष्या रही है, वह आत्मा अदृश्य लोक को ही जाती है।
उस लोक को जो दिव्य, अमृतमय और प्रज्ञान युक्त है, वह मनुष्यों की भ्रांतियों, मूढ़ताओं, आशंकाओं और उद्दाम वासनाओं से मुक्त हो जाती है। जो आत्मा दूषित हो गई है, जो प्रयाण काल में अशुद्ध है, जो देह के साथ अनुरक्त है, देह के सुखों पर मुग्ध है, जो इस देह को ही सत्य मानती है, वह क्या कभी शुद्ध और अदूषित होकर पर परलोक को प्रयाण कर सकती है? कभी नहीं। आत्मा की इन दोनों प्रकारों, दोनों प्रकार की गतियों का वर्णन भगवत गीता में भी ज्यों का त्यों मिलता है। शुक्ल कृष्णे गति हेते जगता शाश्वते मते, एकया यात्यनावृत्ति मन्यया वर्तते पुनः। गीता आठ छब्बीस। अर्थात संसार में यह शुक्ल और कृष्ण दो प्रकार की गतियाँ निश्चित मानी गई है। इनमें से प्रथम के द्वारा जाने वाला फिर वापस नहीं आता और दूसरी के द्वारा गया हुआ फिर लौट आता है, अर्थात जन्म मृत्यु के चक्र को प्राप्त होता है। सुकरात को कर्मफल के सिद्धांत पर पूरा विश्वास था और उसी का उपदेश देकर वह अपने अनुयायियों को सत्कर्म करने की प्रेरणा देता था। इसके विपरीत उस समय के अन्य विद्वान कहलाने वाले आजकल के अनेक वैज्ञानिकों की तरह यही सिद्ध करने का प्रयत्न करते रहते थे कि जो कुछ है यही संसार है। आत्मा कहीं से भी आती हो पर वह पृथ्वी पर सुख भोग कर शरीर के साथ ही सदा के लिए समाप्त हो जाती है। इस प्रकार के उपदेश का स्वाभाविक परिणाम खाना, पीना और मौज उड़ाना ही होता है। सुकरात इसको समाज के लिए पतनकारी समझता था, इसलिए प्रायः उन स्वार्थी आचार्यों के साथ वाद विवाद करके अपने प्रबल तर्कों से उनको निरुत्तर कर देता था। उन, उसकी शास्त्रार्थ की शैली ऐसी थी कि वह लगातार एक के पश्चात दूसरा प्रश्न करके जो चाहता था प्रतिपक्षी के मुख से ही कहलाता जाता था और अंत में जान पड़ता था कि सुकरात का कथन ही ठीक है। इसके फलस्वरूप उस समय के अधिकांश पेशेवर विद्वान जो अमीरों को उपदेश करके बड़ी बड़ी रकमें वसूल करते थे, उसके विरोधी बन गए थे और उन्हीं सबने परस्पर सलाह करके अपने अनुयायियों द्वारा सुकरात पर मुकदमा चलवाकर उसे प्राण दंड दिलवाया था। आगे चलकर सुकरात ने भारतीय धर्म की मान्यता के अनुसार यह भी सिद्ध किया कि पाप कर्म करने वाले व्यक्तियों की आत्माएँ प्रेत योनि में जाती है अथवा अपनी प्रकृति के अनुसार पशुओं की नीच योनि में जाकर कष्ट भोगती है। उसने अपने शिष्यों से कहा, और भाइयों, जिन लोगों का ध्यान निरंतर दैहिक सुखों की ओर लगा रहता है और जो हर प्रकार से इस पार्थिव शरीर की सेवा शुश्रूषा में ही लगे रहते हैं, उनकी आत्मा भौतिक तत्वों के साथ दृढ़तापूर्वक बन जाती है। यह भौतिक तत्व तो निश्चय ही स्थूल होते हैं, इसलिए वे जिस आत्मा में लिपटे रहते हैं, उसका मरण के बाद उत्थान न होकर अधपतन ही होता है। वे आत्माएँ प्रायः स्मशानों तथा शव मंदिरों, कब्रिस्तान के समीप भी, समीप ही भटकती रहती है। अनेक लोग कहा करते हैं कि हमने उनको प्रेत की आकृति में वहाँ देखा है।